आज तक के ऑपरेशन आम आदमी ने बड़ा खुलासा किया है आज तक के ऑपरेशन आम आदमी का तुरंत असर हुआ तकाल प्रभाव से वोटर इननेस विनोत कुमार, पटवारी सुनिल कुमार और मीटर रीडर अतुल प्रकाश को निलंबित कर दिया गया है हलंके बाकी दो आरूपियों के खलाफ अभी कोई कारवाई नहीं हुई इसी दोरान दिली जलबोट के 800 कर्मचारियों का तबादला भी कर दिया गया है महीं नौर्थ M.C.D. ने भी 1500 बेलदारों के ट्रांसफर के आदेश जारी कर दिये हैं दिली के मुख्यमांत्री अर्विन के जिवाल ने भी आज तक को संदेश भेज कर शुक्रिया कहा है इस्टिंग ओपरेशन आब आदमी के लिए आज तक का शुक्रिया गुनेगारों के खलाफ मंगलवार को प्रभावी और कड़ा एक्शन लिया जाएगा केज़री सरकार ने फिर कहा है कि एक भी भ्रस्ट अचारी को नहीं बक्षा जाएगा तुरंत अक्शन लिया है सरकार ने जैसे ही हम लोग घर पहुचे हैं मैंने देखा है, पांच मिनिट मैंने फूटेज देखिय और उसके तुरंत बाद हमने अक्शन लिया है इसके अलावा भी कहीं कोई और करमचारी भी इस तरह की हरकत करते हुए पाए जाएगा तो पक्षेंगे नहीं उसको दिली सरकार इश्वत खोरी की शिकायत करने के लिए हेलप लाइन नमबर बुधफार को उपलप करा देगी ये अलान दिली के सियम अर्विंद के जिवाल ने किया के जिवाल ने कहा कि इसके लिए सिस्टम तयार कर लिया गया है ये नमबर विजलन्स डिपार्टमेंट के पास होगा पहले कॉंग्रिस के केंद्री मंत्री ने आमादमी पार्टी के नाम से कॉंग्रिस बिज़ेपी को साबधान किया तो अब बिज़ेपी के सांसद शत्दुन सिन्हा ने सभी पार्टियों को वक्त रहते समलने की नसिहत दी है पत्ता में party कार्यकरताओं के एक सम्मिलन में बिज़ेपीस सांसत ने कहा कि आपको हलके में लेने की भूल नहीं करनी चाहिए सबको सीखना चलिए आरविं के जिवाल के काम का सर अब मुंबई में भी हो रहा है पहले कॉंग्रूस नित्या संजय निरूपम ने सरकार से बिजली के दाम कम करने के मांग की तो अब चेहर के मेर ने गरीवों को दी जाने वाली पानी के मुद्दे को उठाया है आदर्श खुटाले में महरास्ट के पूर्व सीयम अशुक चोहान ने चीफ सेकरेटरी को चिठी लिखी है अशुक चोहान का आरूप है कि जाच आयोग ने रिपोर्ट तयार करते वक्त कई पहलवों को नजर अंदास किया है आरूप ये भी है कि आयोग ने जवाब देने का मौका तक नहीं दिया इस बीच राज्ज बिजेपी ने फैसला किया है कि वो कॉंग्रेस और न्सीपी के नेताओं के खिलाप आपराधिक केस दर्श कराने के लिए बॉंबे हाई कोर्ट में अपील करेगी आम चुनाफ से पहले मर्मोहन सरकार ने वोटरों को लुभाने के लिए बड़ा दाम लगाया है सरकार चुनाफ से पहले 40,000 करोन के प्रोजेक्ट्स को हरी ज़ंडी दिखाने के तैयारी में लगी है आचार सहिता लागू होने से पहले इन प्रोजेक्ट्स को मनजूरी देने की तैयारी चल रही है अगले 30 दिनों में 14 बड़े प्रोजेक्ट्स को मनजूरी मिल सकती है सुप्रिम कोट के रटायर जज एके गांगोली ने बंगाल मानवादिकार आयोग के अध्यक्ष पत से स्तीफा दे दिया है एंटरन यौन शोचन मामली में फसे जस्टिस एके गांगोली ने रजजपाल से मिलकर उन्हें स्तीफा सोपा इससे पहले जस्टिस गांगोली के खलाब सरकार को कारवाई करने से रूखनी के लिए दायर की गए एक याचिका को सुप्रिम कोट ने कल खारिश कर दिया पश्टिम बंगाल के मद्ध ग्राम में ग्यांगरे पीडित के पिता आध दिली में राश्टिपती प्रिणमोखरजी से मुलाकात करेंगे इसके बाद वो राश्टि महिला आयोग भी जाएंगे इस से पहले कोलकता हाई कोट में पीडित परिवार ने एक याचिका दाखिल की है जिसमें उन्होंने इस केस की जान सीबियाई से करानी की मांग की है बिहार के मुख्यमंत्री नितेश कुमार ने पश्टिम बंगाल सरकार के इस आरूप को खारिच किया है कि उन्होंने राज्य की विवस्था में कोई हस्तक शेप किया है नितेश ने कहा कि गैंगरेप मामले में सरकार ने इस्थिती से अवगत होने के लिए बंगाल में अधिकारी भेजा है जिसे गलत तरीके से समझा गया उन्होंने कहा कि हमने सहायता भेजी है ना कि पश्रिम बंगाल सरकार के भावनाव को ठेस पहुंचाया है पतना हाई कोट ने एक जन्वरी से बिहार में बालू के खनन पर रोक लगा दी है जिससे पूरे राज्य में निर्मान कारे बंध होने की कगार पर है विपक्ष इसके लिए राज्य सरकार को दोशी मान रहा है लेकिन सरकार का कहना है कि जल्दी इस मामले को सुलचा लिया जाएगा जासुसी कान में नरेंद्र मोधी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं इस मामले में निलंबित आईएस प्रदीप शर्मा गांधी नगर थाने में मोधी के खलाफ एफाईयार दर्ज कराने पहुँच गए अलाकि फुलस ने एफाईयार दर्ज नहीं की प्रदीप शर्मा अब कोट जाने की तैयारी में हैं प्रदीप शर्मा का रूप है कि मोधी और आमिच्जा ने सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग किया और लड़की के साथ उनका भी फोन टैप कराए गया उत्तरफ्रदेश के मुझफर नगर में बेहट सम्विदन शील और भड़काउ किताबों को लोगों के बीच बाटने का मामला सामने आया है खत्रा ये है किस से मुझफर नगर में फिर से शान्ती भंग हो सकती है हम आपको बता दें कि अगस्त और सितंबर के दंगों में 60 से ज़ादा लोगों की मौत हो चुकी है और 50 हजार से ज़ादा लोग विस्थापित हुए है नगलन के दीमापूर में कारभी समुदाय के नौ लोगों की मौत के मामले में गुर्यमंतवाले नगलन और असम सरकार से रिपोर्ट लेने वाली है माना जा रहा है कि रिपोर्ट के बाद आज गुर्यमंतवाले कोई फैसला ले सकता है देश की सबसे बड़ी बीमा कंपनी LIC ने लॉंच किया है Money Back Plan इसमें ग्राकों को कभी भी पैसा निकालने की छूट होगी 20 और 25 साल की अवधी के लिए Money Back Plan में ग्राकों को बहतर रिटन्स दिये जाने के बाद कहे गई है अलकि ग्राकों को प्रीमियम के भुगतान में चुकाना होगा Service Tax लेकिन ग्राकों की सहुलियत के लिए प्रीमियम की रकम कम की गई है पाकिस्तान के पूर्व विदेश सच्छेव शेहरियार खान ने कहा है कि भारत की प्धानमंती मनमोहन सिंग को पाकिस्तान आना चाहिए आज तक से बातचीत में उन्होंने कहा कि पाकस्तान मनमोहन सिंग और भारत के चिनताओं से वाकिफ है और इसे दूर करने की कोशिश कर रहा है शैरियार खान ने जmp anthem बी कहा कि पाकस्तान में भारत में पांच मैचों की सिर्ी इस खेलना चाहता है पूरा उत्तर भारत अभी भी कड़ाके की ठंग से बेहाल है जब मुकश्मीर से लेकर हिमाचर प्रदेश और उत्राखंट के पहाड़ों पर बर्फ गिर रही है हर्याणा के हिसार में सुमवार को न्यून्तम तापमान माइनस दो दश्मलव एक डिग्री सेल्सियस रिकॉर्द किया गया श्रीनगर, गुल्बमार्ग और पहलगाम में पारा लगतार माइनस में है उत्राखंट के अल्मोड़ा में न्यून्तम तापमान शुगने दश्मलव दो दिग्री सेल्सियस तर गिर गया राजधाने दिल्ली भी ठन और कोहरे की मार से परिशान है तापमान में कमी और कोहरे की वज़ों से रेल सेवा और हवाई या तयात पर बड़े पैमाने पर असर हो रहा है कई ट्रेने घंटों की देरी से चल रही है जिबकि दर्शनों फ्लाइट्स कैंसल हो रही है मुंबई में एक लगज़री कार कामपनी के कारिक्रम में आपिनीता सल्मान खान शरीफ हुए उन्होंने अपने लिए कार भी खरीदी और साथ में नसीहत भी दी कि सड़क पर किसी कोफी कारी साबधानी से और समल कर चलानी चाहे अज मुंबई के सेशन कोर्ट में सल्मान खान से जुड़े 11 साल पुराने हिटन दन मामले की सुनवाई शुरू होगी सल्मान ने इस केस का ट्राल फिर से शुरू करने के मांग करते हुए कहा था किस मामले के सभी गवा और सबूत को फिर से कोट के सामने पेश किया जाना चाहिए सल्मान पर आरूप है कि 28 सतंबर 2002 के रात उन्होंने बांदरा में फुटपात पर सो रहे पांच लोगों को कुचल दिया था जिसमें से एक की मौत हो गई थी कश्मीर में सिना की तैनाती पर आम आद्मी पार्टी के नेता प्रशान भूशन के बायान पर बवाल बढ़ता ही जा रहा है तमाम विरोधी पार्टी ने प्रशान भूशन के बायान के निंदा की है मद्धुप्रदेश के मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चौहान ने कहा कि प्रशान भूशन देश के साथ गद्दारी कर रहे हैं हाला कि बयान पर मेचे बवाल के बाद प्रशान भूशन ने अपनी सफाई में कहा है कि मेरे बयान को गलत तरीके से पेश किया गया है बिजब्पी के वरिष निधा लालकृषन आडवानी के मुताबिक देश में अभी सरकार के खलाव गुस्से का महौल है आडवानी को इस बार लोकसभाद चुनावों में बहतर नतीज़े की आस है आडवानी ने कहा कि कॉंग्रिस दल सालों से नोबॉल फेक दिया रही है इस बार हम चक्का मारेंगे दिले में आमादमी पार्टी से सीख लेते हुए बिजब्पी 14 जन्वरी से एक नोट एक वोड कैंपेंड की शिरुबात करने वाली है इस कैंपेंड की वज़ो से बिजब्पी की कोशिश एक करोन घरों तक पहुँचने की है राजधानी दिल्ली के चानन देवी अस्पताल में नवजाद बच्ची का शब कूले में फेकने की खबर से हलकम बच गया कीजरीवाल सरकार ने इस मामले को गंभेरता से लिया है देराद दिल्ली के हेल्थ मिनिस्टर सतिंदर जैन ने चानन देवी अस्पताल का दौरा किया जैन ने साफ किया कि अस्पताल को 24 घंटे का अल्टीमिटम दिया गया है ताकि वो तैकरे कि इस मामले में गलती किसकी है दिल्ली आगरा हाईवे पर दो जनवरी को पोलेंट की महिला से रेप के मामले में नया खुलासा हुआ है दिल्ली पुलिस की जांच में पता चला है कि महिला ने बलातकार का जूटा इल्जाम लगाया है एक से चार जन्वरी तक महिला दिल्ली में ही थी और पुलिस के मुताबिक महिला मतुरा गई ही नहीं थी अब F.I.R को कैंसल किया जा सकता है ड्रग स्मगलर जगदीश भूला ने पंजाब की मंतरी बिक्रम जी सिंग मजीठिया पर गंभीर आरूप लगाए हैं जगदीश भूला ने कहा कि मंतरी राज्ये में ड्रग दसकरी करवा रहे हैं मुहाली कोट में पेश होने के दौरान जगदीश भूला ने यार उप लगाए पंजाब पुलिस ने भूला को गिरफतार कर 700 करोड के ड्रग रैकेट के पर दाफास का दावा किया था पटियाला जेल में चैकिंग के दौरान जेल अधिकारी पर कैदियों ने लोही की रोड से हमला कर दिया इस हमले में साथ पुलिस कर्मी जख्मी हुए हैं जेल अधिकारियों का कहना है कि चैकिंग के दौरान कैदियों के पास से एक मुबाइल की बैटरी मिली जिसके बाद कैदियों ने हंगामा शुरू कर दिया जारकन के पलामू में एक सिर्फिरे आशिक ने एक 20 साल की युवती पर जान लेवा हमला कर दिया जब रन शादी का विरूद करने पर आरूपी ने उसके साथ दुशकर्व करने की कोशिश की और फिर हत्या करने का प्रयास किया युवती की हालक गंभीर है जब कि आरूपी अभी भी फरार है आंज़ प्रदेश के खंबम में पुलिस ने एक करोण 66 लाग रुपे कैश दप्त किया है ये नगदी तीन लोगों से बरामत की गई है गालियों की जाच के दुरान पुलिस ने ये नगदी पकड़े अभी ये साफ नहीं हुआ है कि ये पैसे किस मकसद से ले जाए जा रहे थे मुंबई में एक एंज़ियो के सदसे की पटाई का मामला साम जाया है राम भवन बार के मालिक और उसके पंदरे साथियों पर आरोप है कि उन्होंने मकबूल शेख को स्टिंग आपरेशन करने के खिलाफ जम कर पीटा पिछली रात मकबूल शेख ने रैड लाइट एलागे में नाबालिक लड़कों को बचाने के लिए स्टिंग आपरेशन किया था राजस्तान के चूरु सिले के तेलाप में धाई साल का बच्चा राधिशाम तीन सो फीट कहरे बोरविल में गिर गया बच्चा खेट में बने घर के सामने खेलते हुए फुले बोरविल के पास चला गया और इसी दोरान बोरविल में गिर गया घटना कल देर शाम की है खबर प्रशासन तक पहुँची इसके बाद बचाव के लिए कारवाई शुरू हो गई हर्याणा में कदावर नेता और विधान सवा स्पीकर कुलदीप शर्मा पर एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट के अपहरन का संगीन आरूप लगा है यमनानगर में नायब तहसीलदार की पतपर कारेरत एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट आनंद रावल पिछले चार दिनों से ला पता है गुस्ते में आग बवुला परिजनों और सेक्डों लोगों ने तहसील का रहले पर सूरदार हंगामा कर वहां जबरन ताला चड़ दिया मुंबई में सुमवार को कुड़ा एलाके में तीन दुकानों में भीशन आग लग गई आग गद्दा और रजाई की दुकान में लगी जिसे भुजाने में काफी मशक्कत करनी पड़ी आलाके हाथसे में किसी के गहल होने की कोई खबर नहीं है मुंबई में ही बीती रात विले पारले की मीठा बाई कॉलिज के पास दवा की दुकान में आग लग गई आग को बुजाने में चार दमकल गाडियों के इस्तेमाल किया गया आग लगने की वज़े का अब तक खुलासा नहीं हुआ है मुंबई के हीरा नंदानी अस्पताल में एक महला के पेट से तौलिया निकाला गया हर्याना की रहने वाली महला का कुरुक्षेत्र में डिलीवरी के दौरान ऑपरेशन हुआ था जिसमें डॉक्टर की लापरवाही से तौलिया पेट में ही छूट गया था पीरित ने कुरुक्षेत्र के डॉक्टर के खिलाफ मामला दर्ज कराया है पूर बिलियर्स खिलाडी माइकल फरेरा को मुंबई पुलिस ठगी और जमीन अपहरन के मामले में तलाश रही है त्रोणा चारे अवार्ड से सम्मानित फरेरा दो मामलों में फरार है 460 करूर के बिजनस की उनिट खोटाले में उनके खिलाफ लोकाउट नोट जारी था और अब जमीन हडपने और धोका धड़ी का इलजाम लगा है दक्षन अफ्रीका में मिली करारी हार पर भारत में पहुशने के बाद पहली बार टिमिनिया के कप्तान महंदर सिंधोनी ने टीम के प्रदर्शन के बारे में जुबा खोली धोनी ने बचाव करते हुए कहा कि युवा खिलाडियों का प्रदर्शन बहतर था हाला कि मजाक में ये भी कहा कि आलोच कुको गोली मारें क्या शार्जा में अंदर 19 एश्वय कप में पाकिस्तान को हरानी के बाद घर लोट आई है अंदर 19 भारती टीम टीम के कप्तान विजजोल ने कहा इस चीज से वर्ट कप के तैयारियों को और ताकत और रफतार मिलेगी फाइनल में टीम इंडिया ने पाकिस्तानी टीम को 40 रनों से हराया था